नमस्कार दोस्तों, Bihar की राजनीति यानी कि Bihar Election में आपको Bihar की राजनीति में इलेक्शन का टाइम चल रहा है, उसमें विविध रंग देखने को मिलेंगे तमाम तरह के। ऐसे में एक रंग और आपको दिखाता हूं मैं। टिकट नहीं मिला है Baby Kumari को, जो BJP से विधायक रह चुकी हैं और सांसद अजय कुमार निषाद की करीबी कही जाती हैं। आपको बता दें उस एरिया का टिकट जो दिया गया था वो मुकेश सहनी को उन सीटों पर टिकट दिया गया था। ऐसे में आखिर मुकेश सहनी भी अपने आप को सन ऑफ मल्लाह कहते हैं और अजय कुमार निषाद वहाँ के सांसद वो भी निषाद यानी कि मल्लाह जाति से ही आते हैं। तो Baby Kumari को टिकट क्यों नहीं दिया गया? आखिर BJP जो अजय कुमार की काफ़ी करीबी मानी जाती रही। ऐसे में बात ये चल रही है कि कई बार पहले से VIP पार्टी अलग रहा करती थी और BJP के सांसद हैं अजय कुमार निषाद, तो इन दोनों के बीच में अपने मतभेद रहते थे, जुबानी तीर चला करते थे। अजय निषाद ने कई बार कहा कि वो तो हवा हवाई नेता हैं, हेलीकॉप्टर से आके बस अपने आप को दिखा देते हैं कि हमारा बड़ा प्रभाव है, लेकिन उनका कोई प्रभाव नहीं है हमारी जातियों पर या हमारे क्षेत्र में कोई प्रभाव नहीं है। और ये बात भी कही कि उन्होंने तीन सीटों पर लड़ा था चुनाव, जिसमें तीनों सीटों पर बुरी तरह से रिकॉर्ड मतों से मुकेश सहनी हार गए थे। लेकिन ये बातें अजय कुमार निषाद को शायद नहीं पता थी कि आगे चलकर मुकेश सहनी NDA का हिस्सा बनने वाले हैं, यानी कि BJP गठबंधन में आने वाले हैं VIP पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी। और ऐसे में Bochaha सीट की विधायक पिस गई। जी हाँ, कहते हैं ना गेहूं के साथ घुन भी पिसा जाता है। ऐसे में गेहूं के साथ घुन की पिसने की बारी, जिसमें गेहूं जो है वो अजय कुमार निषाद जो BJP के सांसद भी हैं और BJP के जो है उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं, प्रदेश उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं, और बीच में फंस गई इन दोनों। और मुकेश सहनी जो VIP पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जिनको BJP ने अपने खाते से नौ सीट दी है लड़ने के लिए, ग्यारह सीटें दी हैं लड़ने के लिए। ऐसे में कहा यह जा रहा है कि जो BJP की Bochaha Bochaha सीट है, विधानसभा Bochaha है Muzaffarpur की, ऐसे में Muzaffarpur की जो Bochaha सीट है उस पर Baby Kumari को टिकट मिलना था, लेकिन टिकट नहीं मिल रहा है। कारण अजय कुमार निषाद और मुकेश सहनी के बीच की चला चली, जबकि अजय कुमार निषाद की Baby Kumari करीबी कही जाती हैं, इसलिए अजय कुमार निषाद की करीबी को कैसे टिकट दे सकते हैं मुकेश सहनी, जो लगातार इनके ऊपर तीखे तंज कसते रहे हैं। तो ऐसे में बता दें आपको, तीखे तंज कसते रहे हैं क्योंकि उन्हें नहीं पता रहा होगा कि आगे चलकर NDA गठबंधन का हिस्सा मुकेश सहनी होंगे। ऐसे में आपको बता दें Baby Kumari पिस गई हैं गेहूं के बीच में घुन के रूप में। आगे क्या होगा, क्या वो चुनाव लड़ेंगे किसी पार्टी से या फिर से कुछ होता है? ऐसे में जो भी खबर आएगी Bihar Election से जुड़ी हुई तमाम कवरेज, लेटेस्ट न्यूज खबरें और तमाम देश और दुनिया की लेटेस्ट खबरें और रियल फैक्ट खबरें आपको इस चैनल पर मिलेंगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। Thank you, thank for watching, bye bye, take care. ऐसे ही जुड़े रहें जेडी ऑल के साथ। धन्यवाद।